अपने सपनों पर अगर आपको खुद यकी है तो आपकी मेनत रंग जरूर लाती है। रिवाडी के नरेश कुमार ने दस साल की कड़ी मेनत के बाद वो कर दिखाया जो बड़ी-बड़ी आटो मुबाइल कमपनिया नहीं कर बा रही। नरेश ने अपने हुनर और काबियत के दम पर बनाया है छे स्ट्रोक एंजन क्या है इसके फायदे और कैसे दस साल नरेश ने हिम्मत नहीं हारी। देखिए रिपोर्ट। लेटेस्ट टिक्नॉलजी बिलकुल नई डिसाइन। ये वो बाइक्स है जो इस साल भारतिय बाजार में लॉंच होने वाली है। देश में सूपर बाइक्स का क्रेज जबरदस तरीके से बढ़ा और उतनी ही तेजी से बढ़ी है इन सूपर बाइक्स की डिमार्ड है। लेकिन इन सूपर बाइक्स में भी वो खास फीचर नहीं है क्योंकि ये सब ही चार स्ट्रोक बाइक्स हैं। लेकिन रिवाडी के गाउं धारन धानी के रहने वाले नरेश कुमार ने बाइक का सिक्स स्ट्रोक इंजिन तयार किया है। नरेश के वल बारवी पास हैं लेकिन नरेश ने वो कर दिखाया है जिस पर अभी दुनिया भर के आटो मोबाइल एक्सपर्स फिलहाल माथापट जी ही कर रहे हैं। नरेश जब बारवी में पढ़ते थे तब अचानक सर से पिता का साया उड़ गया, फिर पढ़ाई छोड़कर राजिस्थान में स्पेर पास की दुकान खोली। लेकिन नुकसान सहने के बाद एक इंस्टिटूट में आटो मोबाइल की ट्रेनिंग ली। यहीं पर नरेश को 6 स्ट्रोक इंजिन बनाने का आइडिया आया। सल 2009 में नरेश ने इंजिन का डिजाइन तयार किया और फिर फाइल नैशनल रिसर्च डिवलप्मेंट कॉर्परेशन में जमा कराई। इंजिन के डिजाइन का पेटेन कराया ताकि कोई इंजिन के डिजाइन को कौपी न कर सके। इंजिन बनाने के लिए नरेश ने नई तरीके से इंजिन को डिजाइन किया है जबकि बाकी एक्सपर्ट्स चार स्ट्रोक इंजिन को अपग्रेट करने में लगे हैं। खास बत यह है कि इस टिकनॉलिजी का इस्तिमाल चार स्ट्रोक इंजिन में भी प्रयोग किया जा सकता है। नरेश अपनी इस काम्यावी पर बेहत खुश है। वो इंतजार में है कि कोई आटो मुबाइल कम्पनी नरेश की इस टिकनॉलिजी को खरीदे और फिर आम पब्लिक भी इस 6 स्ट्रोक बाइक का लुट्व उठाए। झाल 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 झाल